हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका मेंटोर Arjun_Dua। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे business mathematics में 5.7 एक्सरसाइज। इसमें सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगा लॉगरिथम फंक्शंस का derivative किस तरह से करते हैं। यानी कि देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एग्जांपल देखते हैं, उसके बाद हम अपने स्टार्ट करेंगे सम। तो यहाँ पे हमें क्या फंक्शन किस तरह से गिवन होगा वो देखिए। सबसे पहले फंक्शन हमें गिवन होगा y, हमें फर्स्ट एग्जाम्पल कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर y इक्वल टू हमें फंक्शन गिवन है एक्स स्क्वायर, हमें ये फंक्शन गिवन है x की पावर एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे derivative किस तरह से करेंगे, जैसे कि नॉर्मली हम derivative करते हैं उस इस तरह पे इस पे जो अप्लाई नहीं होगा। हमें यहाँ पर क्या करना होगा, लॉग लेना होगा दोनों तरफ, तभी हम इसको क्या कहते हैं, Logarithmic_differentiation। तो यहाँ पर हम दोनों तरफ लॉग लेंगे, यानी कि taking log on both sides. तो हम यहाँ पर लेंगे log y is equal to log x, x की पावर हमें एक्स स्क्वायर में गिवन है, तो ये हमारे पास जो है इस तरह से हमने लॉग लिया है। अब आपको प्रॉपर्टीज भी ध्यान रखनी होंगी कि लॉग की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो आपको पहले लॉग की प्रॉपर्टीज को याद रखना होगा जो मैंने आपको वीडियोस में बताया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ये प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमें पा-, हमारे पास गिवन होगा लॉग की पावर एम एन, जैसे कि हमने सॉल्व किया था लॉग की पावर एम एन, तो उसका derivative हमने किस तरह से किया था, यानी कि हम उसको लिख सकते थे, वो हमारे पास कौन सी एक्सरसाइज में था वो भी मैं आपको बताता हूँ। 5.5 के फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको सिखाया हुआ है किस तरह से हमारे पास ये प्रॉपर्टीज़ हैं, तो पहले आप उनको देख सकते हैं, उसके बाद आपको ये सब आसानी से आ जाएंगे। तो हम यहाँ पे क्या अप्लाई करेंगे, देखिए लॉग हमें गिवन होती है लॉग एम की पावर एन, इस तरह से फंक्शन गिवन होता है, तो हम उसको लिख सकते हैं एन लॉग एम। तो हम यही मानेंगे कि ये हमारा क्या है, एन है। तो अब वही करिए जो अभी मैंने आपको बताया, क्या करेंगे इसको देखिए एज इट इज लिखेंगे log y is equal to x square आगे आ जाएगा, यहाँ derivative नहीं है, ये हमारे पास एक फॉर्मूला है जिसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर आगे आ जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर हम derivative करेंगे। अब हमारे पास देखिए फंक्शन की पावर फंक्शन में गिवन नहीं है, अगर हमें हमारे पास फंक्शन की पावर में यहाँ पे फंक्शन लिखा होता है तब हम यहाँ पर लॉग अप्लाई करते हैं, लेकिन अब हमारे पास देखिए फंक्शन की पावर फंक्शन नहीं बची है, तब अब इसका derivative आसानी से कर सकते हैं। तो देखिए क्या रिजल्ट हो जाएगा, लॉग y का derivative जैसे कि लॉग x का करते हैं सेम वैसे ही x के रिस्पेक्ट में करेंगे। यहाँ पे देखिए विद रिस्पेक्ट टू x करेंगे derivative, तो क्या रिजल्ट होगा, लॉग y का derivative one upon y, y का derivative d y upon d x, एकदम सही बता रहे हैं आप। एक्स स्क्वायर का derivative और लॉग एक्स का derivative इनटू में है, तो क्या अप्लाई करेंगे हम यहाँ पर, u इंटू we, एकदम सही बताया आपने, तो यहाँ पे u इंटू वी अप्लाई कर दीजिए, u as it is, v का derivative, v क्या है, log x है, log x का derivative one upon x into में x का derivative वन होगा, प्लस अब क्या करेंगे एक्स स्क्वायर का derivative करेंगे और log x को एज इट इज लिखेंगे, तो log x हमने लिखा एज इट इज इनटू में x पावर जो टू है उसका derivative टू एक्स हो जाएगा, पावर आगे पावर कम की है हमने, टू एक्स हो गया। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो क्या रिजल्ट हो जाएगा, y D y upon d x, ये वन अपॉन वाई है, इक्वल टू एक्स से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, जिससे यहाँ पर एक्स बचेगा plus two x log x. हमारे पास ये रिजल्ट बन गया। अब क्या करेंगे, ये जो y हमारे पास किस में गिवन है, मल्टीप्लाई में है, इसको जो है हम कहाँ ले जाएंगे, डिवाइड में ले जाएंगे, तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, देखिए d y upon d x क्या बन जाएगा, ये हमारे पास मल्टीप्लाई में था तो इसको डिवाइड में लेकर जाएंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, देखिए x plus two x log x. तो यहाँ पे हम डिवाइड में ले गए वन अपॉन वाई। अब ये क्या है, वन अपॉन वाई को हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल करेंगे, जिससे हमारे पास वाई अपॉन वन हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि ये हमारे पास मल्टीप्लाई में आ जाएगा। कई बार हम इसको डायरेक्ट कर देते हैं, इस तरह इसको सॉल्व नहीं करते कि हम कह देते हैं कि यहाँ पर आकर इक्वल के राइट हैंड साइड आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, रीज़न उसके ये है। अब यहाँ पे हम वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देते हैं जो y की ओरिजिनल वैल्यू थी। Y की ओरिजिनल वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में गिवन होती है, फंक्शन ही है हमारा क्या है, y इक्वल टू एक्स की पावर एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे हम वही लिखेंगे x की पावर एक्स स्क्वायर और इनटू में हम क्या लिखेंगे, जो हमारे पास derivative करने के बाद रिजल्ट आया था x plus two x into में log x। तो यहाँ से हम x कॉमन भी ले सकते हैं और ना लेना चाहें तो ना भी लें, वो हम पे डिपेंड है कि हम सिंप्लीफाई कितना ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है derivative कंप्लीट हो जाएगा। Y की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर हमने रखना होगा, y को हम यहाँ पे नहीं रख सकते क्योंकि derivative x के रिस्पेक्ट में है, इसीलिए हमको x की टर्म्स ही यहाँ पर दिखानी होंगी। तो देखिए अब हम अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। आप अपनी बुक में देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे पास 5.7 में, differentiate the following functions with respect to x। तो यहाँ पे हमें derivative करना है, differentiation करना है with respect to x। First part हमें गिवन है x की पावर x। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, y के इक्वल लेट करेंगे, तो हमने वही किया y इक्वल टू एक्स की पावर x। अब क्या करना है, दोनों तरफ log लेना है, तो हमने वही किया log y equal to log x की पावर x। आपको यहाँ पर दिखाना होगा कि आप log ले रहे हैं, यानी कि taking log on both sides. तो हमने लिया log y equal to log x की पावर x। अब क्या होगा कि log x की पावर x को हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और फर्दर, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं x इंटू में log x। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया ये क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर्टी होती है log m की पावर n। तभी मैं आपको कह रहा हूँ आप log की प्रॉपर्टीज़ को अच्छी तरह समझिए किस तरह से यूज़ होती हैं, तभी आप इनका यूज़ कर पाएंगे। तो इनटू में हमारे पास यहाँ पे इस तरह से बन जाएगा, तो ये हमारा रिजल्ट हो गया x इंटू में log x। तो यहाँ पर हम वही करेंगे, देखिए log y equal to x into में log x। अब क्या होगा, इनका derivative करेंगे, तो यहाँ हम लिखेंगे differentiation with respect to x। तो यहाँ हम derivative करेंगे तो log y का derivative वन अपॉन वाई हो जाएगा और y का derivative d y upon d x। अब यहाँ पर हम क्या अप्लाई करेंगे, यहाँ पर u इंटू we apply कर देंगे, u एज इट इज़, तो हमने किया u को एज इट इज़ यानी कि x को लिखा एज इट इज़, और v का derivative, v क्या है, log x है, तो log x का derivative वन अपॉन एक्स होगा। अब क्या करेंगे, log x को एज it is यानी कि v को एज it is लिखते हैं, तो log x को हमने एज it is लिखा, इन टू में x का derivative, x क्या है, वन है, उसका derivative वन हो जाएगा। अब क्या होगा, x से x cancel out हो जाएगा, जिससे result one plus log x हो जाएगा। और ये हमारे पास किस में है, मल्टीप्लाई में है, वहाँ आकर किसमें हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। वहाँ पे हमने रेसिप्रोकल किया तो वन अपॉन वाई की जगह वहाँ क्या बन जाएगा, वाई अपॉन वन हो जाएगा। वन लिखने की जरूरत नहीं है, इसलिए हम वहाँ पर लिखेंगे वाई इंटू में वन प्लस log x। तो हम यहाँ पर y अकेला नहीं रख सकते क्योंकि derivative किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, x के रिस्पेक्ट में हो रहा है, इसीलिए हम y की जो है ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे, क्योंकि हमें क्वेश्चन में y इक्वल टू गिवन नहीं था, हमें जो है फंक्शन गिवन था x की पावर x और derivative with respect to x था, तो इसलिए वहाँ पे x की टर्म्स ही हमारे पास होनी चाहिए, इसलिए हमने y की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर दिया, यानी कि x की पावर x यहाँ पर सब्स्टिट्यूट हो गई और वन प्लस log x हमारे पास एज it is आ गया और ये हमारा derivative कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए d y upon d x क्या आ जाएगा, हम यही फाइंड करना था derivative, तो क्या आ जाएगा, x की पावर x इंटू में one plus log x। Second part देखिए हमारे पास क्या है, x की पावर रूट x है, तो इसका derivative हम करेंगे सबसे पहले y के इक्वल लेट करेंगे, तो हमने वही किया, y के इक्वल लेट किया और फिर हम यहाँ पर taking log on both sides करेंगे, यानी कि log y equal to log x की पावर रूट x। Log हम कब लिखेंगे, जब हमारे पास फंक्शन की पावर फंक्शन होगी, तो यानी कि हम उसको डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए हमने यहाँ पर log लेकर चलेंगे ताकि वो हमारे लिए आसान हो जाए। तो यहाँ पर हम वही किया, देखिए log लिया दोनों तरफ, log y equal to log x, यानी कि x root x हो गया। अब क्या होगा, रूट एक्स को हम आगे लिख सकते हैं, ये मान लीजिए n है और ये हमारे पास m है, तो n को आगे लिख सकते हैं, तो हमने n आगे लिखा है, log x पीछे लिख दिया। तो यहाँ पे n क्या था हमारे पास, रूट एक्स था, तो रूट एक्स हमने यहाँ पे लिखा है। तो इस तरह से हमारे पास क्या रिजल्ट आ गया, log y, log y is equal to root x into में log x। अब क्या करेंगे, एकदम सही बताया, derivative हो जाएगा, यहाँ पर u इंटू we लगेगा, तो यहाँ पे u इंटू we apply करेंगे और यहाँ पे log y का derivative करेंगे। Log y का derivative वन अपॉन वाई और y का derivative d y upon d x into में आ जाएगा। अब यहाँ पे u इंटू we apply कर दीजिए root x into log x पर, root x as it is, log x का derivative one upon x plus क्या होगा, log x का derivative नहीं करना, वो हमने एज it is लिखना है, v as it is आता है सेकेंड टाइम, और u का derivative होता है रूट एक्स का derivative one upon two रूट एक्स हो जाएगा, पावर आगे पावर कम करेंगे। इससे पहले स्टेप हमने क्या किया होगा, हम पावर ऊपर लेके गए होंगे, यानी कि हमने क्या लिखा होगा, x की पावर वन बाई टू लिखा होगा और वन बाई टू आगे आएगा और पावर कम होगी जिससे वो माइनस की पावर बनेगी, इसलिए वो अपॉन में आ गया। तो हमारे पास derivative ये कंप्लीट हो जाता है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। पावर ऊपर रूट है और नीचे पूरी वैल्यू है, यानी कि वन में है, तो हम क्या करेंगे, हाफ माइनस कर देंगे वन में से, तो नीचे हाफ रह जाएगी और log x upon two root x हो जाएगा, इसका एलसीएम टू रूट एक्स आ जाएगा और यहाँ पर हमारे पास टू log x बन जाएगा। अब y जो हमारे पास मल्टीप्लाई में था वो कहाँ आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, रेसिप्रोकल होकर, यानी कि y अपॉन वन होगा। Y की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है क्योंकि हमें यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में derivative फाइंड करने होते हैं। तो यहाँ पर y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्सटीट्यूट किया, जो हमें फंक्शन गिवन होता है वही हमारी y की वैल्यू होती है। तो क्या वैल्यू होगी, x root x होगी, यानी कि हमारा derivative देखिए अब क्या कंप्लीट हो जाएगा, क्या बन जाएगा, d y upon d x हमारे पास आ जाएगा, x की पावर रूट एक्स इंटू में two plus log x upon में टू रूट एक्स। तो ये हमारा derivative इस तरह से ये कंप्लीट होगा। थर्ड पार्ट देखिए क्या गिवन है हमें, हमें फंक्शन गिवन है x की पावर x की पावर x। तो यहाँ पर इसका derivative देखिए किस तरह से करना है। सबसे पहले आप वही कीजिए, y की इक्वल लेट करेंगे तो हमने लिखा y is equal to x की पावर x की पावर x, तो हमने ये लिख दिया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसका डायरेक्ट हम सोल्व नहीं कर सकते derivative, हम क्या करेंगे, log लेंगे, एकदम सही बताया। तो हमने log ले लिया, log y equal to क्या बन जाएगा, देखिए हमने क्या किया है, x की पावर x की पावर x थी तो हमने इस पूरे को क्या माना, n मान लिया। तो इसका derivative क्या, इसका जब हम log मिलेंगे तो आगे आ जाएगा ये और इनटू में log x हो जाएगा। तो हमने वही तो किया है, देखिए यहाँ पर x की पावर x इंटू में log x, तो हमने वही रिजल्ट किया। अब क्या करेंगे, अभी भी हम इसको सिंप्लीफाई नहीं कर सकते, इसका derivative हम फाइंड नहीं कर सकते x की पावर x का। क्या करेंगे, एकदम सही बताया, दोबारा log ले लेंगे। तो हमने दोबारा log लिया, तो यहाँ पर देखिए किस तरह से होगा, जब हमने दोबारा log लिया तो log log y हो जाएगा इस तरह से, और उसके बाद हमारे पास जो x की पावर x है हमारे पास वो देखिए किस तरह से बनेगी, इसको ध्यान से समझिए। यहाँ पर x की पावर x है इनटू में log x है, तो यहाँ पर भी अगर हम log लेते हैं देखिए इस तरह से, तो यहाँ पर हमारे पास प्रॉपर्टी बन जाती है। अब वो प्रॉपर्टी आपको याद रखनी होगी, जैसे मैंने आपको बताया प्रॉपर्टी क्या थी, log a into b, क्या सोल्व होता है इसका, क्या रिजल्ट होता है, log a plus log b। तो यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट हो जाएगा। तो हम वही करेंगे, देखिए log x की power x plus log log x, ठीक है, इस तरह से हमने रिजल्ट किया है। अब क्या होगा, इस पे हम दोबारा करेंगे क्या, पावर आगे कर देंगे। जैसे कि log m की पावर n हमें गिवन होता है तो हम पावर को आगे लिखते हैं, log x कर दिया और प्लस ये एज इट इज आ जाएगा। अब derivative हम करेंगे, देखिए यहाँ पर मैंने वही रिजल्ट लिखा जो मैंने अभी आपको ये समझाया है, इस तरह से ये रिजल्ट हमारे पास बना।
अब इस पर हम करेंगे derivative. तो देखिए किस तरह से होगा। सबसे पहले log का derivative करते हैं। ये मान लीजिए हमारे पास पूरा x है, log x हमें गिवन है, तो log x का derivative वन अपॉन एक्स, तो हमने वही किया वन अपॉन एक्स। X क्या है हमारा, log y है, तो हमने log y लिखा। अब x का derivative होता है तो हम क्या करेंगे, log y का derivative करेंगे तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, वन अपॉन वाई आ जाएगा। एकदम सही बताया, तो हमने लिखा वन अपॉन वाई, यहाँ लिख देते हैं, देखिए वन अपॉन वाई इंटू में y का derivative d y upon d x, और इंटू में हमारे पास वन अपॉन log y है, तो ये एज it is आ गया। तो देखिए इस तरह से रिजल्ट बन गया हमारे पास वन अपॉन में y into log y into d y upon d x. तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर ये रिजल्ट बना है। अब यहाँ पर भी derivative कर लेते हैं, x into log x, u into v apply हो गया, एकदम सही बताया। X as it is log x का derivative one upon x plus log x as it is, x का derivative वन हो जाएगा। अब क्या होगा कि हम log log x का derivative करेंगे। अब log log x का derivative जैसे कि log log y का किया था वैसे ही log x है ना हमारे पास, x मान लीजिए, ये अब पूरा का पूरा आपके पास क्या है, x मान लीजिए इसको। अब अब हम क्या करेंगे, वन अपॉन एक्स करेंगे। X हमारे पास क्या है, log x है। अब log x का यानी कि x का derivative वन अपॉन एक्स हो जाएगा, ये x है हमारा इसलिए वन अपॉन एक्स हो गया, और ये हमारा क्या हो जाएगा, derivative हो जाएगा one upon x into log x. तो देखिए वही रिजल्ट यहाँ पर लिखा है मैंने, one upon x into log x, और ये तो हमारे पास कैंसिल आउट होकर आया है यहाँ पर वन, और ये log x as it is आ गया। अब इसको हम थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सिंप्लीफाई किस तरह से करेंगे, एलसीएम ले लेंगे यहाँ पर हम, देखिए एलसीएम लेके इसको सॉल्व करेंगे, और यहाँ पर हम जो है किस में गिवन है, ये हमें देखिए पूरी वैल्यू हमें किस में गिवन है, मल्टीप्लाई में है, उधर आकर डिवाइड में हो जाएगी। तो हमने वही किया, डिवाइड करेंगे, और यानी कि हमने y को जो लिखा है ऊपर रेसिप्रोकल कर कर, जैसे मैंने आपको बताया हुआ है, यहाँ पर y और log y की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर अब सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो हमने वही किया, देखिए y की ओरिजिनल वैल्यू जो हमें फंक्शन गिवन है x की पावर x की पावर x, वो हमारा y है, वो क्या है हमारा y है। अब ये कहाँ से आया होगा, ये log y जो है उसकी वैल्यू लिखी है। देखिए यहाँ पर हमने जो log y लिया था, log y ये वाला, ये हमने सब्स्टिट्यूट किया है log y की जगह x की पावर x, x की power x into log x। तो ये यहाँ पर हमारे पास log y की वैल्यू ये थी और log y की वैल्यू हमारे पास आ गई थी और ये y की वैल्यू है। इसको हमने यहाँ पर सिंप्लीफाई कर कर लिखा। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पर log x से log x cancel out हो जाएगा, तो हमने यहाँ पर कैंसिल कर दिया। अब क्या होगा, ये जो x है हमने इन तीनों के लिए अलग अलग लिख दिया, यानी कि इनको सिंप्लीफाई और कर दिया। X upon X कर दिया, यहाँ से x से x cancel out हो जाएगा, जिससे यहाँ पर log x रहेगा। इसी तरह से x से x यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, जब हम x log x का स्क्वायर करेंगे x से x cancel हो जाएगा, रिजल्ट log x का स्क्वायर और ये वन अपॉन एक्स। तो देखिए ये वही रहा हमारे पास रिजल्ट, तो ये हमारा derivative यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको सिंप्लीफाई नहीं आ रहा तो आप इसको यहाँ तक भी कर सकते हो। X की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर हमने देखिए इस तरह से सब्सटीट्यूट कर दिया, दोनों ही रिजल्ट हमारे पास सही है, यानी कि derivative हमारा यहाँ पर भी कंप्लीट हो जाता है। जब हम y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर दें तब वो हमारा derivative हो जाता है। ये यहाँ पर हमने इसको फर्दर जो है एक्सपेंड किया, इसको सिंप्लीफाई किया है। यहाँ पर हमारे पास और कुछ नया नहीं था। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास फोर्थ पार्ट है, x की पावर x की पावर x है। तो देखिए यहाँ पर मतलब क्या हुआ इसका, जो हमने थर्ड पार्ट किया उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है। उसमें हमें गिवन क्या था, देखिए उसमें हमें गिवन था x की पावर x की पावर x, और यहाँ पर हमें गिवन है x की पावर x होल की पावर x। अब इन दोनों में बहुत डिफरेंस है। अब उसको देखिए क्या डिफरेंस है, इस डिफरेंस को समझ लेंगे तो आपको क्वेश्चन आसानी से समझ आ जाएगा। तो सबसे पहले इस डिफरेंस को देखते हैं, x की पावर की पावर है जो, उसको किस तरह से देखेंगे कि हम लिखेंगे इसको x की पावर x की पावर है, ये इसकी पावर दी गई है और यहाँ पर इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी कि टू एक्स हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा नंबर में लेकर चलते हैं, x की जगह पर हम थ्री लिख देते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री की पावर थ्री की पावर थ्री, ठीक है, और यहाँ पर थ्री की पावर थ्री उसकी भी पावर थ्री। तो देखिए इस, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। यहाँ पर रिजल्ट थ्री की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री यानी कि थ्री का क्यूब, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो थ्री की और मल्टीप्लाई हो जाएगी वो ट्वेंटी सेवन बन जाएगा, तो थ्री की पावर ट्वेंटी सेवन और यहाँ पर रिजल्ट बनेगा थ्री की स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा थ्री का क्यूब हो जाएगा, यहाँ पे स्क्वायर करेंगे नाइन और क्यूब हुआ तो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का क्यूब। तो देखिए यहाँ पर कितना डिफरेंस आ गया, यहाँ पर थ्री की पावर ट्वेंटी सेवन है और यहाँ ट्वेंटी सेवन की पावर थ्री है, तो इसमें बहुत डिफरेंस है। इसी डिफरेंस को मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास ये जो गिवन है इसका derivative जो हम करेंगे वो किस तरह से करेंगे कि ये दोनों जो x है यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनकी मल्टीप्लाई हो जाएगी। पिछले समय हमने मल्टीप्लाई नहीं किया था, यहाँ लेकिन मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो हम इसको लिखेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स की एक्स से हुई तो एक्स स्क्वायर किया, तो इसलिए यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। अब देखिए हम क्या करेंगे, दोनों तरफ अब लॉग लेंगे। मेरा मेन मकसद इसी क्वेश्चन को ये समझाने के लिए था ताकि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो कि पावर हमारे पास किस तरह से रिजल्ट देती है। तो अब देखिए हम, हमने जो यहाँ तक कर लिया है, अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग लेंगे, log y इक्वल टू किसके होगा, x square into log x. अभी एक्स स्क्वायर आगे कैसे आएगा, एक्स स्क्वायर मान लीजिए अभी हमने फर्स्ट एग्जाम्पल किया था, सेम वैसे रिजल्ट बन गया। एक्स स्क्वायर आगे क्यों आएगा, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, एन है, यानी कि log m की पावर n है, तो ये हमारे पास n है, तो n हमारे पास आगे लिखा जाता है और log m हो जाता है, यानी कि log x, और यहाँ पर हमारे पास क्या वैल्यू हो जाएगी, एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर हमने वही किया, देखिए एक्स स्क्वायर इंटू में log x। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे हम।
तो इसका derivative u into we हो जाएगा, एकदम सही बताया आपने। और यहाँ पर log y का derivative one upon y into में d y upon d x किसके इक्वल होगा, एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे जो हमने derivative किया है x square into log x का, u into v, u into v का derivative u as it is, v का derivative v as it is, u का derivative. तो ये देखिए x square as it is log x का derivative one upon x plus, अब क्या करेंगे हम एक्स स्क्वायर का derivative, एक्स स्क्वायर क्या है का derivative, पावर आ गए, पावर कम एकदम सही टू एक्स हो जाएगा, log x as it is आ गया, एक्स से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, जिससे result x plus two x log x हो जाएगा। और यहाँ पर one upon y into d y upon d x है। अब इसको भी थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देंगे यहाँ पर देखिए इस तरह से, और इसमें से हम x कॉमन भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर हम x कॉमन भी लिख सकते हैं, यानी कि x की पावर x होल की पावर x इंटू में x इंटू में one plus two log x. तो यहाँ पे इस तरह से भी हमारा derivative ये कंप्लीट हो जाएगा। अगर इसको फर्दर एक्सपेंड करना है तो ये स्टेप भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं तो हमारा derivative यहाँ तक भी कंप्लीट है। इस तरह से देखिए फिफ्थ पार्ट है हमारे पास, फंक्शन गिवन है वन अपॉन एक्स होल की पावर एक्स, ये हमें फंक्शन गिवन है, इसको y के इक्वल हमने लेट किया। अब ये वन अपॉन एक्स है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ऊपर ले जाकर पावर एकदम सही बता रहे हैं माइनस में आ जाएगी, तो हमने वही किया, x की पावर माइनस वन होल की पावर जो है x है। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या रिजल्ट देगा, हम दोनों तरफ log ले लें तो यहाँ पे log y तो हमारे पास बन जाएगा, यहाँ पर log x की पावर माइनस वन होल की पावर x, तो इसको हम क्या लिखेंगे, आगे लिखेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास ये आगे आ जाएगा, तो क्या रिजल्ट होगा, log y equal to x into log x की पावर माइनस वन। तो यहाँ पर हम क्या अप्लाई करेंगे, u इंटू वी अप्लाई करेंगे, एकदम सही बता रहे हैं आप, u इंटू वी अप्लाई हो जाएगा। Log y का derivative one upon y into d y upon d x किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पर u इंटू वी अप्लाई कर देंगे, u as it is v का derivative plus v as it is u का derivative. तो यहाँ पर हम वही करेंगे, x तो हमने लिखा as it is, log x की पावर माइनस वन है, इसका derivative करेंगे तो वन अपॉन एक्स की पावर माइनस वन हो जाएगा, x की पावर माइनस वन, ये मान लीजिए पूरा आपके पास x है तो वन अपॉन एक्स लिखते, अब x की पावर माइनस वन का derivative करेंगे, पावर आगे एकदम सही बताया, पावर माइनस कर देंगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा। तो इससे हम क्या कर सकते हैं कि इसको लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन में x की पावर टू, तो हम वही भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वही कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे x की पावर माइनस वन इंटू में है, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगी, जिससे रिजल्ट वन अपॉन एक्स हो जाएगा। तो हमारे पास फर्दर वही बनेगा। देखिए यहाँ पे ये दूसरा मेथड बताया मैंने आपको, यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है देखिए इस तरफ, यहाँ पर मैंने किया x की पावर टू हमने ऊपर ही लिखा, और लेकिन जो x की पावर माइनस वन थी उसको मैं ऊपर ले गया, जिससे वो प्लस की हो गई।
और फिर हमने क्या किया, इसको हमने क्या कर दिया, x की पावर माइनस वन हो गया और इनटू में यहाँ पे पूरा ये हमारे पास माइनस का था और इस माइनस को मैंने बाहर लिखा। अब बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगी, जिससे रिजल्ट x की पावर ज़ीरो यानी कि वन, लेकिन वो माइनस का होगा क्योंकि माइनस आगे हमें गिवन है, इसलिए वो माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पर अभी derivative हमने आधा ही किया है। अब देखिए यहाँ पर derivative किसका हुआ, v को एज it is, u का derivative v हमने लिख दिया as it is, u, u क्या है हमारे पास x, x का derivative वन, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, x की पावर माइनस वन को वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पर हमारे पास वन अपॉन एक्स आया। अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर देंगे, जब हम इसको इक्वल के राइट हैंड साइड पर ले जाएंगे तो इक्वल के राइट हैंड साइड पर हम वैल्यू को ले गए और इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लिया। देखिए यहाँ पर हमारे पास और सिंप्लीफाई क्या होगा, यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया कि वैल्यू माइनस वन आ जाएगी। अब ये माइनस log x कैसे बना, अब वो देखिए हमें क्या गिवन है, log x की पावर माइनस वन, तो पावर आगे और log x as it is, log m n किया है हमने, क्या किया है, log m की पावर n, हमने ये किया n आगे लिखा, log m पीछे लिखा, तो हमने वही किया माइनस वन को आगे लिखा, log x as it is आ गया, जिससे रिजल्ट माइनस log x हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर देखिए माइनस का दिख रहा होगा आपको, माइनस log x। अब क्या करेंगे, दोनों माइनस है हमें कॉमन ले लेंगे, माइनस वाई हो जाएगा और ये दोनों प्लस के हो जाएंगे। Y की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दें, यानी कि वन अपॉन एक्स होल की पावर x और इनटू में वन प्लस log x और रिजल्ट माइनस का आएगा, ध्यान रखना है। तो derivative हमारे पास क्या हो जाएगा, minus one upon x whole की पावर x into में वन प्लस log x। तो ये हमारा derivative इस तरह से ये कंप्लीट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पार्ट हमें गिवन है x की पावर x into में रूट एक्स, तो इसका derivative अब क्या करेंगे, सबसे पहले एकदम सही बताया log ले लेंगे, हमने वही किया। देखिए यहाँ पर log लिया, log y equal to log x into root x, यानी कि x क्या है हमारे पास, रूट एक्स में है और x की पावर x है। अब ये log a into b है, तो log a into b को हम किस तरह लिखते हैं, प्लस कर कर, यानी कि log a plus log b, तो हम वही करेंगे। देखिए यहाँ पर log a plus log b हो गया। ये रूट को मैंने क्या किया है, पावर बना दिया ताकि इस पर भी हम जो है अप्लाई कर सकते हैं, पावर आगे कर कर, यानी कि log m की पावर n इस पे अप्लाई कर देंगे दोनों पर, तो x आगे आ जाएगा, ये पावर आगे आ जाएगी, जो हमें पावर गिवन थी इस तरह से, ये पावर हमने आगे लिखी और यहाँ पर log x हो गया। तो देखिए ये रिजल्ट बन गया हमारे पास x into log x। अब क्या होगा, जो वन बाई टू है उसको भी हम आगे लिखेंगे log m की पावर n की तरह ही, तो यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। अब इसको हम derivative करेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, log y का derivative one upon y into d y upon d x, एकदम सही बता रहे हैं आप, वही लिख आएगा हमारे पास derivative, और x into log x इस पे अप्लाई क्या करेंगे, एकदम सही u into we, तो u into we apply कर दीजिए इस पे।
तो क्या रिजल्ट आ जाएगा, u as it is, v का derivative log x का derivative one upon x, x से x cancel out हो जाएगा, सिंप्लीफाई भी साथ साथ कर लेते हैं। यहाँ पर रिजल्ट रह गया वन प्लस, अब देखिए हमने किसको लिखना है, एज it is v को लिखना है, तो log x को हमने एज it is लिखा, x का derivative वन हो जाएगा, जिससे रिजल्ट log x हो गया, यानी कि वन प्लस log x। साथ के साथ आपको सिंप्लीफाई भी करके बता दिया मैंने, देखिए यहाँ पर तो हमारे पास वन प्लस log x इस तरह से बनेगा, और वन अपॉन टू को तो हमने एज it is लिखा, कांस्टेंट है, log x का derivative वन अपॉन एक्स और x का derivative वन, तो वन अपॉन टू एक्स, तो यहाँ पर इस तरह से रिजल्ट आ गया। अब हम क्या करेंगे, y के ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देंगे, जब इक्वल के राइट हैंड साइड पर ले जाएंगे एकदम सही, तब हमने y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है। x की पावर x, देखिए हमने y की ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर इस तरह क्यों लिखा, हमें क्या गिवन है, वैल्यू x की पावर x into x की पावर वन बाई टू, यानी कि रूट में गिवन थी x की power x into root x, तो इसको हमने नेक्स्ट स्टेप में ये लिखा। उसके बाद हम क्या लिख सकते हैं, बेस सेम है, पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, जैसा कि आपको पता है। तो ये हमारे पास रिजल्ट बन गया। अब हमारे पास derivative x की power x plus one by two into में one plus two x plus log x, इसको हमने आगे पीछे लिखा है, नो प्रॉब्लम, आप कैसे भी इसको लिख सकते हैं। तो ये यहाँ पे हमारा derivative कंप्लीट हो जाता है। तो हम x इस वैल्यू की जगह ये वैल्यू भी यहाँ पर लिख सकते थे, यहाँ पर हमने थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर कर लिखा है। Derivative हम उस वैल्यू को ये भी लिख सकते हैं, गलत नहीं होगा हमारा रिजल्ट, हम उसको वहाँ पर भी लिख सकते हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट सम है, देखिए फंक्शन गिवन है log x की पावर x, इसका derivative. अब ये भी फंक्शन है, ये भी फंक्शन है, तो यानी कि हम log अप्लाई करेंगे इस पे, तो दोनों तरफ log अप्लाई करेंगे। फंक्शन जो भी गिवन होगा उसको y के इक्वल तो हमने लेट करना ही करना है, तो ये y के इक्वल हमने लेट करके ही लिखा। दोनों तरफ log लेंगे, taking log on both sides, तो log y इक्वल टू क्या होगा, देखिए log log x की पावर x, तो ये पावर आगे आ जाएगी, जिससे यहाँ पर ये हमारे पास क्या बन जाएगा, x इंटू में log log x। तो यहाँ पर हमने वही लिखा, देखिए x इंटू में log log x। अब इस पे क्या करेंगे, derivative अप्लाई कर देंगे, log y का derivative one upon y into d y upon d x. अब क्या करेंगे, इस पे u into we apply कर दीजिए, u as it is, v का derivative, अब log log x का derivative. अब log x को आप क्या समझ लीजिए, मान लीजिए आपके पास पूरा x है, तो अब अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, log x का derivative वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स, x क्या था, log x, तो हमने वन अपॉन log x लिखा। अब x का भी derivative करते हैं, देखिए तो x का derivative यानी कि log x का derivative वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पर हमारे पास वन अपॉन एक्स होगा, तो यहाँ पर क्या रिजल्ट हो जाएगा, one upon x into log x, x से x कैंसिल आउट हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, X का derivative करेंगे वन इंटू में क्या रिजल्ट हो जाएगा, ये सेम बन जाएगा log into log x। तो यहाँ पर हमारे पास ये रिजल्ट बन गया। यहाँ से x से x simplify हो गया था, कट गया था। अब वन अपॉन वाई को इक्वल के राइट हैंड से ले जाएंगे और वैल्यू y की ओरिजिनल पुट कर देंगे, सब्सटीट्यूट कर देंगे, यानी कि log x की पावर x into में one upon x plus log log x हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा इस तरह से derivative हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट देखिए क्या गिवन है हमें, हमें फंक्शन गिवन है one plus one upon x, one plus one upon x whole की पावर x, y के इक्वलेट करेंगे। अब दोनों तरफ log ले लेंगे क्योंकि फंक्शन की पावर फंक्शन है, तो log y equal to log one plus one upon x whole की पावर x लिखेंगे और इसको आगे लेकर जाएंगे, यानी कि x into में log one plus one upon x हो जाएगा। अब इस पे derivative अप्लाई हो जाएगा। log y का derivative वन अपॉन y और y का derivative d y upon d x और u into we apply हो जाएगा इस पे हमारे पास। तो u as it is, यानी कि x को लिखा हमने as it is, log one plus one upon x का derivative करेंगे तो one upon one plus one upon x हो जाएगा। मान लीजिए पूरा x है तो वन अपॉन एक्स लिखते हैं, तो ये हमारा पूरा तो x था, x का derivative हो जाएगा यहाँ पर। और इन प्लस में हम क्या लिखेंगे, log x को एज it is, यानी कि log one plus one upon x को एज it is into में x का derivative, u का derivative करते हैं तो x का derivative वन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या रिजल्ट होगा, x हमारे पास ऊपर आ जाएगा। देखिए one plus one upon x को हम क्या लिख सकते हैं, x plus x इस तरह से लिख सकते हैं, और इस x को हम ऊपर ले जाएंगे तो हमने वही किया, x को ऊपर ले गए, इसकी मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर हो जाएगी। और यहाँ पर इसका derivative भी देख लेते हैं, वन का derivative जीरो और वन अपॉन एक्स का derivative आप किस तरह से सॉल्व करेंगे, हम पावर को है ऊपर ले जाएंगे, क्या ले जाएंगे, ऊपर ले जाएंगे, जिससे पावर माइनस की हो जाएगी, पावर आगे आएगी, पावर कम हो जाएगी, माइनस का रिजल्ट देगी, उसको हम अपॉन में लिख सकते हैं, पावर टू प्लस हो जाएगी, जिससे रिजल्ट माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो हमने वही किया, माइनस में वन अपॉन एक्स स्क्वायर कर दिया, तो हमारे पास रिजल्ट बन गया एक्स स्क्वायर इंटू में माइनस वन और अपॉन में x plus one into x square. X square से आप एक्स स्क्वायर को टर्मिनेट कर सकते हैं और ये हमारे पास एज it is आ जाएगा। अब जो है हम क्या करेंगे, इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं जब हम y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर देंगे राइट हैंड साइड ले जाकर। तो हमने वही किया, y को राइट हैंड साइड ले गए और y की ओरिजिनल वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर दिया और इसकी वैल्यू को हमने यहाँ पर एज it is लिख दिया। अब ये पावर, ये जो हमारे पास रिजल्ट माइनस का था, इसको इसलिए हमने इसको पीछे लिखा ताकि हमारे पास जो है प्लस माइनस का ऑर्डर बना रहे, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको लिखा है इस तरह से। तो derivative हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पार्ट हमें क्या गिवन है, ये लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का। तो क्या गिवन है हमें, x की पावर x इंटू में e की power two x plus five. तो इस पर derivative हम किस तरह से अप्लाई करेंगे, आपने सही बताया u into we apply होगा, लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, log लगाएंगे दोनों तरफ। तो हमने वही लगाया, देखिए log लगाएंगे तो log a into b की identity log a plus log b। तो अब यहाँ पर पावर आगे हो जाएगी, देखिए यहाँ पर हमारे पास किसकी पावर आगे होगी, ये जो x है इसको आगे लिखेंगे तो x log x हो जाएगा, और यहाँ पर इसको भी पावर है हमारे पास टू एक्स प्लस फाइव, इसको आगे लिखेंगे और log e हो जाएगा, और log e क्या रिजल्ट देता है हमें, वन देता है। तो यहाँ पर इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसलिए हमारे पास क्या रिजल्ट बन जाएगा, direct log y equal to x into log x plus two x plus five. इसका करना है हमें derivative, log y का derivative one upon y into d y upon d x. यहाँ पर अप्लाई होगा u into we, जैसा कि मैंने आपको बताया। Log x का derivative वन अपॉन एक्स होगा जब हम v का derivative कर रहे हैं, और u का derivative वन होगा। बाकी दोनों एज it is है हमारे पास। इनको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, x से x टर्मिनेट, तो यहाँ पर वन और log x as it is, two x का derivative two, two plus one three, तो यहाँ पर log x plus three और y राइट हैंड साइड पर आएगा। ओरिजिनल वैल्यू को यहाँ पर हमने सब्सटीट्यूट करना है, और log x plus three तो हमारे पास derivative करने के बाद आया, तो हमारा derivative इस तरह से ये कंप्लीट होगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन हमें क्या गिवन है, बुक में देखिए आप अपने सबसे पहले, differentiate the following functions with respect to x। तो यहाँ पर भी हमें derivative करना है x के रिस्पेक्ट में। तो किस तरह से होगा, x की पावर x गिवन है प्लस x की पावर वन अपॉन एक्स है, तो सबसे पहले y की इक्विवेलेंट करेंगे और यहाँ पर आप u और v अप्लाई करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है, हमारे पास अगर इस तरह से कोई फंक्शन बन जाता है जिसका हम derivative डायरेक्ट नहीं कर सकते, देखिए जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर हमारे पास इस तरह की फॉर्म दी जाती है root x plus root x, इस तरह से अगर बन जाता तो हम वहाँ पर u और v का अप्लाई करते हैं। जैसे मैंने आपको एक एक्सरसाइज करवाई थी पहले, सेम वैसे ही यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा u और v। तो u क्या है, x की पावर x है, और v क्या है, v हमारे पास है x की पावर वन अपॉन एक्स। तो यहाँ पर पहले u को ले लेते हैं और u का derivative करते हैं x के रिस्पेक्ट में, और क्या लेंगे, दोनों तरफ log लेंगे। क्यों लेंगे, पावर किसकी है, फंक्शन की पावर फंक्शन है, तो log तो अवश्य लिया जाएगा। तो यहाँ पर log u इक्वल टू क्या हो जाएगा, x into log x। अब इस पे अप्लाई करेंगे क्या हम, u into we, और यहाँ पर log u का derivative x के रिस्पेक्ट में करेंगे वन अपॉन u into में d u upon d x, u into v apply कर दीजिए इस पर, तो क्या आ जाएगा, u as it is, v का derivative, v क्या है, log x, log x का derivative one upon x plus log x as it is, यानी कि v को लिखाते हैं हम एज इट इज, x का derivative वन, x से x terminate one plus log x, u को हम इधर ले जाएंगे यानी कि राइट हैंड साइड पर मल्टीप्लाई में हो जाएगा। U की ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, u हमने क्या माना था, x की पावर x, तो यहाँ पर रिजल्ट x की पावर x इंटू में वन प्लस log x हो जाएगा, यानी कि d u upon d x हमारे पास ये आ गया।
अब हमें डी वी भी चाहिए होगा, यानी कि d v upon d x भी चाहिए होगा। तो वो किस तरह से करेंगे, जब हम v का derivative करेंगे x के रिस्पेक्ट में और हमें फंक्शन गिवन है x की पावर वन अपॉन एक्स, तो इधर भी हम क्या करेंगे, फंक्शन की पावर फंक्शन है तो log लेंगे। तो हम वही किया हमने, log v equal to log x की power one upon x, one upon x को कहाँ लिखेंगे हम, आगे लिख कर लिखेंगे, यहाँ पर वन अपॉन एक्स आ जाएगा, इंटू log x हो गया। Log v का derivative one upon v into d v upon d x. अब इस पे u into we apply करेंगे, एकदम सही बताया आपने, u को एज इट इज v का derivative, log x का derivative वन अपॉन एक्स। अब log x को लिखेंगे हम एज इट इज और वन अपॉन एक्स का derivative, पावर हम लेकर जाएंगे ऊपर, माइनस की हो जाएगी, पावर आगे होगी, पावर कम माइनस टू, इसके लिए हम इसको लिखेंगे नीचे, पावर प्लस की हो जाएगी, जिससे result minus one upon x square हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास मल्टीप्लाई में है तो एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए one upon x square minus one upon x square into log x हो जाएगा। एलसीएम लेंगे one minus log x upon में एक्स स्क्वायर, v को हम राइट हैंड साइड ले जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएगा, v की ओरिजिनल वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, x की power one upon x into में one minus log x upon में एक्स स्क्वायर। तो ये हमारा क्या आ गया, d v upon d x क्या आ जाएगा, x की power one upon x into में वन माइनस log x और अपॉन में एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें चाहिए क्या, d y upon d x, x के रिस्पेक्ट में derivative फाइंड करना था और हमने फंक्शन को y के इक्वल लेट किया था, तो d y upon d x हमें चाहिए होगा, और वो किस तरह से बनेगा, देखिए हमने क्या लेट किया था, इस तरह से लेट किया था। तो यहाँ पर y हमारे पास d y upon d x, d u upon d x और d v upon d x. तो यहाँ पर देखिए इस तरह से रिजल्ट हो गया। यहाँ पर इन दोनों की जो वैल्यू हमने अभी फाइंड की थी, d u upon d x find किया, d v upon d x दोनों हमने फाइंड कर लिए हैं, दोनों की वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है। आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, और नहीं तो हमारा derivative यहाँ तक भी कंप्लीट है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन के नाइन पार्ट्स करवा दिए, सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट करवा दिया है, बाकी के जो नेक्स्ट सम है वो हम अगली वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि आपको business mathematics रिलेटेड नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।